अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से burnt chilli garlic schezwan chicken fried rice. बहुत ही मज़ेदार, झटपट घर पर आसानी से बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, अच्छा ये जो सारी चीज़ें हैं जैसे सॉसेस है, काली मिर्च है और सूखी लाल मिर्च है और नमक वगैरह है, तो वो सारे सॉसेस वगैरह वहाँ हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज है, एक मीडियम साइज़ की बारीक काट कर मैंने प्याज रखी है। तीनों टाइप की शिमला मिर्च है, इसे मैंने बारीक बारीक काटा है। आप आपके हिसाब से शेप काट सकते हैं या आप आपके हिसाब से कोई भी शिमला मिर्च ले सकते हैं। जो भी आपने स्किप करना है सब्जियाँ वो आप स्किप कर सकते हैं। वो तेल है और वो है स्प्रिंग ऑनियंस। वैसे स्प्रिंग ऑनियंस की प्याज है ना बहुत कम थी, इसके लिए मैंने एक प्याज काटी है। हाँ, अगर स्प्रिंग ऑनियंस की प्याज हो तो आप प्याज काटने की, हमारी सादी प्याज काटने की ज़रूरत नहीं है। लहसुन भी था बारीक कटा हुआ। ये है ना तकरीबन मैं यहाँ पर आधे नूडल्स डाल रही हूँ, बॉईल करे हुए हैं, और मैंने आधा पैकेट नहीं लिया है, मैंने पूरा ही ले लिया है, लेकिन आप आधे नूडल्स लीजिएगा। मेरे को दूसरी चीज़ में डालना है तो मैंने एक साथ ही बॉईल कर लिया, और मुझे नूडल्स डाल के बहुत अच्छा लगता है, पता नहीं क्यों, तो मैंने सोचा आपको भी शायद अच्छा लगेगा। आप चाहें तो टोटली स्किप भी कर सकते हैं नूडल्स। और ये है तकरीबन समझिए ना डेढ़ कप जितने बॉईल करे हुए चावल। अच्छा चावल नहीं, मैंने आ, क्या था आधे घंटे पहले इसे मैंने दो तीन पानी से धो के भिगाने के लिए आधे घंटे के लिए रखा। उसके बाद पानी के अंदर नमक डाला और बॉईल कर लिया और उसे पक गए चावल तो नितार लिया। चलिए अब एक बाउल के अंदर दो अंडे डाल दीजिए, इसके अंदर थोड़ा सा नमक काली मिर्ची डालकर बहुत अच्छे से फेंट लीजिए। अच्छा मैं यहाँ पर आपको चिकन बताना तो भूल गई कि मैंने चिकन भी बॉईल करके साइड पर रखा है। हाँ, तो ये तकरीबन 250 ग्राम चिकन है। इसको कुछ नहीं, मैंने थोड़ा पानी डाला, आधा कप नमक चुटकी भर ही डाला और एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसे उबाल खिलाकर इसे फिर स्लो आंच करके इसे अच्छे से पका लिया। अच्छे से चिकन पक गई तो उसे पानी जो बचा हुआ था उसे सुखा कर इसे मैंने साइड पर रख दिया। अब मैंने उसे वो नहीं किया, श्रेड नहीं किया, आप चाहें तो श्रेड भी कर सकते हैं। चलिए अब आ जाते हैं फिर से अंडों पर। अंडे को बहुत अच्छे से फेंट लीजिए, चूल्हा चालू कर दीजिए कढ़ाई का और इसके अंदर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए। जब तेल अच्छा गर्म हो जाए फास्ट आंच पर तो ये जो हमारा अंडा है ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए और इसे मीडियम आंच पहले तो चूल्हे को कर दीजिए और ये अंडा डालकर इसे पकने दीजिए। और इसे हम जैसे स्क्रैम्बल एग कैसे बनाते हैं वैसे स्क्रैम्बल कर दीजिए। कुछ नहीं, ये देखो पक रहा है, इसे चम्मच की मदद से इस तरीके से बीच बीच में आप इसे तोड़ते जाएंगे तो बस इसे स्क्रैम्बल्ड एग बन गया हमारा। अब इसे पक जाए तो इसे निकाल कर नितार कर एक प्लेट में साइड पर रख दीजिए। ये देखिए ऐसे।
चलिए अब सेम कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए, इस पर थोड़ा सा ज़्यादा तेल डालिएगा और इसके अंदर डाल दीजिए, मैं डाल देती हूँ छः साबुत लाल मिर्चियाँ, तीन साबुत डाल रही हूँ और बाकी की तीन को मैंने ऐसा बीच में से टुकड़ा करके यानी कि तोड़कर डाला है, तो टोटल छः थी। और इसका चूल्हा मैं चालू कर देती हूँ और इसे चला लीजिए एक बार और इसे बहुत अच्छे से तेल में पकने दीजिए जब तक ये डार्क रेड ना हो जाए, तो थोड़ी सी वो बर्न्ट टाइप इफेक्ट आएगा ना। तो ऐसा करने से क्या होगा, बार बार चलाते रहिएगा, ऐसा करने से ये होगा कि हमारे ये जो तेल है ना, इसके अंदर ये जो चिली यानी कि मिर्चों का फ्लेवर आएगा, इसी से तो इसका नाम पड़ा है burnt chilli garlic schezwan fried rice. तो चलिए अच्छा लाल डार्क रेड हो जाना चाहिए, डार्क रेड हो गया ना तो मैंने चूल्हा कर दिया स्लो और पाँच छोटे चाय के चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दिया, आधा छोटे चाय का चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डाल दीजिए। और यहाँ पर है ना मैंने ये प्याज ली है, या बहुत ही कम थी इसके लिए मैंने ज़्यादा डालने के लिए मैंने वो दूसरी वाली प्याज, हमारी सादी वाली प्याज भी बारीक काट कर रखी, तो ये वाली डाल देती हूँ। चूल्हा मैंने मीडियम कर दिया है और स्प्रिंग ऑनियंस वाली कम थी तो मैं यहाँ पर बारीक कटी हुई हमारी एक मीडियम साइज़ की प्याज भी डाल रही हूँ। इसे भी बार बार चलाते हुए एक दो मिनट तक भून लीजिए प्याज को। चलिए दो तीन मिनट हो चुके हैं प्याज होकर, तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ जो बॉईल करी हुई चिकन थी वो डाल दीजिए। चूल्हे को मीडियम पर ही रहने दीजिए और बार बार चलाते हुए ये जो प्याज डाली हुई और जो गार्लिक की जो हमारा तेल है जिसमें हमने ये जो मिर्चों का भी फ्लेवर दिया है उसमें ये हमारी जो चिकन है इसे पका लीजिए। तकरीबन एक से दो मिनट तक मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए पका लीजिए। दो मिनट हो जाए तो ये तीनों टाइप की शिमला मिर्च डाल दीजिए। इसे एक बार सबसे पहले तो चला लीजिए और इसके अंदर थोड़ा सा नमक और काली मिर्च डाल दीजिए चुटकी भर, और इसे डालकर मिक्स कर लीजिए। और तकरीबन समझे ना 20-30 सेकंड तक ही, मैं तो फ्राई 20-30 सेकंड ही करती हूँ हमेशा, क्योंकि मुझे कच्ची पक्की अच्छी लगती है सब्जियाँ। अगर आपको कच्ची पक्की नहीं अच्छी लगती है सब्जियाँ तो आप 20-30 सेकंड के बजाय 1-2 मिनट तक फ्राई कर लीजिए सब्जियों को। चलिए 20-30 सेकंड हो चुके हैं सब्जियों को पककर, तो यहाँ मैं सॉसेस डाल देती हूँ। डेढ़ छोटे चाय का चम्मच विनेगर डाल दीजिए, डेढ़ छोटे चाय का चम्मच सोया सॉस डाल दीजिए। चूल्हा मैं स्लो कर देती हूँ क्योंकि सॉसेस डाल रहे हैं ना हम। दो छोटे चाय के चम्मच चिली सॉस डाल दीजिए। अच्छा, अब मैं बाजार का नहीं डाल रही हूँ, घर का बना हुआ बढ़िया सा चटपटा सा schezwan chutney डाल रही हूँ। चार टेबल स्पून है, घर की बनी हुई है और बढ़िया सी बनती है। दो तीन महीने तक आप फ्रिज में रख के खा सकते हैं। इसकी लिंक चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लीजिए। अगर आप बाजार के डाल रहे हैं तो आप दो या ढाई टेबल स्पून डालिए, उसके बाद आप एडजस्ट कर लीजिएगा। चलिए मैंने ये डाल दिया है बढ़िया सी। और अब वन फोर्थ या आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे चूल्हा मीडियम कर कर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक है ना तेल छूटने नहीं लग जाता तब तक।
अच्छा, अगर आप restaurant style दिखाना चाहते हैं, बाज़ारों जैसे जो बनती है शेज़वान वाली ये हमारी fried rice, तो उसमें थोड़ा सा रेड फूड कलर रहता है, तो मैंने थोड़ा तंदूरी वाला डाला है। अगर आपने नहीं डालना है फूड कलर तो आप स्किप कर सकते हैं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और तेल छूटने लगे तो ये जो साइड पर बॉईल करे हुए चावल है ये डाल दीजिए। अब मैंने पूरे ना नहीं डाले, थोड़े डाले हैं और इसके साथ मैं आधा नूडल्स जो बॉईल करे हुए हैं वो डाल रही हूँ। मैंने जैसे कहा था मैं सिर्फ आधा ही इस्तेमाल कर रही हूँ नूडल्स। चुटकी भर नमक डाल दीजिए और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच या आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम पर ही है और बहुत अच्छे से इसे मिक्स करते जाइए। जब अच्छा मिक्स हो जाए तो बीच बीच में आप स्प्रिंग ऑनियंस की पत्ती जो बारीक कटी हुई है वो डाल दीजिए। अब अच्छे से आप देख सकते हैं मिक्स हो गया, तो मैं और जो बचे हुए जो चावल है वो सारे डाल देती हूँ और अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अच्छा, मैं एक चीज़ डालना तो भूल गई, यहाँ जो साइड पर रखे अंडे वो मैं डाल देती हूँ और बहुत अच्छे से इन्हें भी मिक्स कर लेती हूँ। अच्छे से मिक्स हो गए, चूल्हे को कर दीजिए बंद और गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए। अच्छा, अगर आपको कोई चीज़ कम लगे तो आप एडजस्ट बेशक कर सकते हैं। अब सर्विंग से पहले इस तरीके से आप थोड़े से स्प्रिंग ऑनियंस की पत्ती यानी कि हरी प्याज की पत्ती डालें और गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आप बाजार की schezwan chutney डाल रहे हैं तो जब आप schezwan chutney डालें उस समय आप ढाई टेबलस्पून डाल दें और उसके साथ साथ थ्री फोर्थ या एक छोटा चाय का चम्मच शक्कर भी डाल दें, सो दैट वो बैलेंस हो जाएगा। क्योंकि बाजार की है ना इतनी चटपटी नहीं होती जितनी घर की होती है, बाजार की तीखी भी बहुत ज़्यादा लगती है, तो उसके साथ शक्कर डालना बहुत ज़रूरी है। तो आप तब डालिएगा, कुछ ऐसा मिठास नहीं आएगी, बस बैलेंस होगा, उसका जो टेस्ट बैलेंस हो जाएगा अगर आप बाजार की डाल रहे हैं तो। तो ढाई टेबल स्पून जब आप डाल दें schezwan chutney, शक्कर भी डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए, फिर चावल डालकर मिक्स कीजिए। फिर अगर आपको कम लगे तो ग्रेजुअली आप वो जो मिज़ान है स्पाइस का आप बढ़ा सकते हैं, यानी कि फिर आप एक और छोटा एक छोटा या एक टेबल स्पून जितना शेज़वान की चटनी डालें और जितना आपको स्पाइस चाहिए उतना बढ़ाते जाएं आप स्पाइस। लेकिन एक साथ आप चार टेबल स्पून डाल दोगे ना बाजार की तो वो बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगी और आप खा नहीं पाओगे। तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले की वीडियो ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।